नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कुमार एक बार फिर से आपका Shikshak World यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों अभी UP DELED 2022 चतुर्थ सेमेस्टर का पेपर चल रहा है। दोस्तों आज पहला पेपर हो चुका है तो हम उसी को हल करेंगे, ठीक है। प्रथम प्रश्न पत्र aarambhik ster par bhasha avam ganit shikshan, ठीक है। देखिए पेपर का नाम है aarambhik ster par bhasha avam ganit के पठन लेखन क्षमता का विकास, ठीक। चलिए दोस्तों देखते हैं जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है पहले उनको देखेंगे। दोस्तों देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पहला प्रश्न क्या है देखिए, पहला प्रश्न है स्र अक्षर बना है, स्र अक्षर बना है। दोस्तों किससे बना है? इसका दोस्तों तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, तीसरा विकल्प जो है आपका वो सही है, ठीक है। स, यहां पर देखिए स है प्लस र, यही वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा, ठीक। पहले का तीसरा सही है, स प्लस र से हमारा यह स्र बना है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, स्वर के कितने भेद होते हैं? स्वर के तीन भेद होते हैं। पहला है ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ, तीसरा है प्लुत स्वर। तो दोस्तों दूसरे का हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, दूसरे का पहला सही है, ठीक। अब इसमें दोस्तों तीन भेद होते हैं, कौन कौन से? ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, पूछ रहा है दोस्तों च का उच्चारण स्थान क्या है, ठीक है। तो च का उच्चारण स्थान जो है दोस्तों विकल्प के अनुसार तीसरा सही हो जाएगा। च का उच्चारण स्थान होता है तालु, ठीक है, तालु। च का उच्चारण स्थान तालु होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों चौथा नंबर है, देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है, जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विकल्प दिया गया है पर्यायवाची शब्द, दूसरा है शुद्ध भिन्नात्मक शब्द, तीसरा है विकल्प तत्सम शब्द, चौथा है विलोम शब्द। तो दोस्तों जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें हम पर्यायवाची कहते हैं, ठीक है। तो चौथे का पहला विकल्प सही हो जाएगा, पर्यायवाची शब्द, पर्यायवाची, ठीक है, पर्यायवाची शब्द हो जाएगा, ठीक। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, पूछ रहा है शुद्ध शब्द है। दोस्तों शुद्ध शब्द पूछ रहा है पांचवें का, तो पांचवें का दोस्तों तीसरा सही हो जाएगा, उज्जवल। ठीक है, उज्जवल का पूछ रहा है शुद्ध क्या है, तो उज्जवल का शुद्ध दोस्तों ये होता है। ठीक है, पांचवें का तीसरा सही है, उज्जवल ऐसे होता है। ठीक, आगे है दोस्तों छठा नंबर क्वेश्चन, शून्य को किसी संख्या से भाग देने पर, छठा नंबर क्वेश्चन है, शून्य को किसी संख्या से भाग देने पर भागफल आता है। क्या आता है दोस्तों? शून्य आता है। ठीक है, विकल्प के अनुसार चौथा विकल्प सही हो जाएगा। ठीक है, विकल्प है शून्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां नंबर। देखिए सातवां नंबर है, भाग की संक्रियाएं होती हैं। भाग की संक्रियाएं क्या होती हैं दोस्तों? देखिए पहला है भाज्य है, दूसरा दिया है भाजक, तीसरा है भागफल और चौथा ऑप्शन है दोस्तों उपर्युक्त सभी। तो सातवें का हमारा चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, उपर्युक्त सभी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, क्योंकि दोस्तों भाग की संक्रियाएं जो होती हैं भाज्य, भाजक और भागफल तीनों होती हैं। ठीक, आठवां नंबर प्रश्न है, आरोही क्रम पूछा है। तो दोस्तों आरोही क्रम मतलब होता है बढ़ता हुआ क्रम। ठीक है, बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम कहते हैं। मैथ में आपने पढ़ा ही होगा। तो दोस्तों इसमें कौन सा उत्तर सही हो जाएगा बताइए? तीसरा विकल्प। ठीक है, पहले सात है, ठीक, फिर नौ है, फिर ग्यारह है, फिर तेरह है, तो हमारा तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। ठीक, आ गया दोस्तों नौवां नंबर क्वेश्चन। देखिए साथियों नौ नंबर क्वेश्चन है, दिया गया है चार सौ पचहत्तर में चार का स्थान क्या है। देखिए क्वेश्चन है चार सौ पचहत्तर में, ठीक है, अब पूछ रहा है यहाँ पर चार का स्थान क्या है। तो दोस्तों विकल्प दिया गया है, पहला है इकाई है, दूसरा है दहाई, तीसरा है सैकड़ा और चौथा है हजार। तो दोस्तों इसमें क्या है, ये जो है हमारा सैकड़े के स्थान पे है। ठीक है, सैकड़े के स्थान पे, तो हमारा जो है तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। ठीक, सैकड़ा। ठीक है, तो विकल्प कौन सा सही होगा? तीसरा विकल्प।
तीसरा विकल्प इसका सही हो जाएगा। ठीक, आगे देखते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन दिया गया है बाईस गुणे चौंतीस का गुणनफल है। तो दोस्तों क्या है, बाईस गुणे चौंतीस का गुणनफल। तो दोस्तों देखिए यहां पर दिया गया है क्वेश्चन है बाईस गुणे चौंतीस गुणनफल पूछ रहा है। तो दोस्तों इसमें देखिए विकल्प दिया गया है, पहला विकल्प पहला सही हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है, जो कि दिया गया है सात सौ अड़तालीस है, ठीक है, सात सौ अड़तालीस इसका सही हो जाएगा। ठीक, पहला विकल्प सात सौ अड़तालीस दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारहवां, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, देखिए निदेशक चिन्ह है। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है निदेशक चिन्ह है, निदेशक चिन्ह पूछ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए विकल्प में निदेशक चिन्ह जो है तीसरे विकल्प पे है, ठीक है, तीसरा विकल्प जो है सही है। ये देखिए ऐसे है, ठीक है, यही जो हमारा है निदेशक चिन्ह है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ग्यारहवें का निदेशक चिन्ह जो है तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। निदेशक चिन्ह देखिए यहाँ पर ऐसे होता है, ठीक। आगे दोस्तों बारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, बारह नंबर क्वेश्चन है भाषा शिक्षण में शारीरिक समस्याएं हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन है भाषा शिक्षण में शारीरिक समस्याएं हैं, तो पहला विकल्प है दृष्टि दोष, दूसरा है उच्चारण दोष, तीसरा है श्रवण दोष। तो दोस्तों भाषा शिक्षण में जो होती हैं ये तीनों शारीरिक समस्याएं हैं, इसलिए हमारा चौथा जो विकल्प है, चौथा विकल्प सही हो जाएगा इसका, ठीक है, चौथा विकल्प उपरोक्त सभी, चौथा विकल्प उपरोक्त सभी इसका सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है तेरह नंबर क्वेश्चन, वे संख्याएं जो दो से पूर्ण रूप से विभाजित नहीं होती उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? उन्हें विषम संख्या कहते हैं, ठीक है। देखिए यहां पर दिया गया है तेरहवें का पहला सही हो जाएगा, विकल्प है पहला, पहला विकल्प सही हो जाएगा, विषम संख्या, ठीक।
विषम संख्या, ठीक। तो देखिए यहाँ पर तेरहवें का पहला सही हो जाएगा। वे संख्याएं जो दो से पूर्ण रूप से विभाजित नहीं होती उन्हें कहते हैं, तो क्या कहते हैं उन्हें? विषम संख्या कहते हैं। नेक्स्ट है चौदह नंबर क्वेश्चन, देखिए चौदह नंबर है, श्रुतलेख का अर्थ होता है। तो दोस्तों यहां पर देखिए श्रुतलेख का अर्थ क्या होता है, क्वेश्चन है श्रुतलेख, इसका अर्थ पूछा है। विकल्प में दोस्तों दिया गया है सुंदर लेख और सुनकर लिखना, उपर्युक्त दोनों इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों श्रुतलेख का मतलब होता है सुनकर लिखा गया या सुनकर लिखना, ठीक है। तो विकल्प की दृष्टि से दोस्तों चौदह नंबर का हमारा दूसरा सही हो जाएगा, दूसरा विकल्प, ठीक है, दूसरा विकल्प इसका सही हो जाएगा, सुनकर लिखना, ठीक। आगे है दोस्तों पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, किसी लेख या रचना के अंत में चिन्ह प्रयुक्त करते हैं, कौन सा चिन्ह प्रयुक्त करते हैं? तो दोस्तों देखिए यहाँ पर विकल्प दिया गया है योग चिन्ह, दूसरा है समता चिन्ह, तीसरा है इतिश्री और चौथा है दोस्तों उद्धरण। तो दोस्तों किसी लेख या रचना के अंत में जो चिन्ह प्रयुक्त करते हैं उसे इतिश्री कहते हैं। कौन सा? तो पंद्रहवें का हमारा हो जाएगा तीसरा विकल्प सही हो जाएगा, पंद्रहवें का हमारा तीसरा विकल्प सही हो जाएगा, ठीक है। इतिश्री कहते हैं, इतिश्री चिन्ह लगाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न थे चौथे सेमेस्टर DELED के, DELED चौथे सेमेस्टर के ये जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के पंद्रह प्रश्न थे उसको हमने देखा। अब नेक्स्ट देखेंगे अतिलघुत्तरीय प्रश्न। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर अतिलघुत्तरीय प्रश्न आप देखते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन होता है ये भी। तो देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, दिया गया है, लेखन से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों एक चीज समझ लीजिए, लेखन जो होता है अपने विचारों और भावों को या भावनाओं को अभिव्यक्त करने का एक सशक्त माध्यम होता है, ठीक है। अगर कहीं भी क्वेश्चन पूछ ले लेखन से आप क्या समझते हैं कि लेखन क्या है, तो दोस्तों लेखन का मतलब होता है अपने विचारों और भावनाओं या भावों को प्रकट करने का एक सशक्त माध्यम है, ठीक है। इसका एक छोटा सा यही उत्तर है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर थोड़ा सा लिख देते हैं यहाँ पर लेखन। लेखन जो होता है दोस्तों अपने, अपने विचारों एवं भावनाओं, अपने विचारों एवं भावनाओं की अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम है लेखन, ठीक है, अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम, ठीक है। एक नंबर का उत्तर है तो यहां पर बहुत ज्यादा लिखना है नहीं, ठीक है ना। अब नेक्स्ट है दोस्तों सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है देखिए। हाँ तो दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर है, सस्वर पठन से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों इसका हो जाएगा उत्तर स्वर सहित, स्वर सहित पढ़ते हुए, स्वर सहित पढ़ते हुए अर्थ ग्रहण करना, अर्थ ग्रहण करना या समझना, स्वर सहित पढ़ते हुए अर्थ ग्रहण करना या समझना सस्वर पठन होता है, सस्वर पठन, ठीक है। सस्वर पठन क्या होता है? स्वर सहित पढ़ते हुए अर्थ ग्रहण करना सस्वर पठन होता है, ठीक है। एक अंक का उत्तर है तो यहाँ पर इतना ही लिखना है। नेक्स्ट है दोस्तों अठारह नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों तुकांत शब्द क्या है? तो दोस्तों देखिए तुकांत शब्द किसे कहते हैं? काव्य पंक्तियों के अंत में पाई जाने वाली वर्णों की समानता को तुकांत कहते हैं। काव्य पंक्तियों के अंत में, काव्य पंक्तियों के अंत में पाई जाने वाली, पाई जाने वाली समानता को तुकांत कहते हैं, ठीक है, को तुकांत कहते हैं। जैसे दोस्तों एक दोहा है कबीरदास जी का, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना केहू से दोस्ती ना काहू से बैर, ठीक है। तो यहां पर तुकांत क्या होगा? इधर दोस्तों पहली लाइन में खैर हो जाएगा और दूसरी लाइन में बैर, ठीक है। ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है तुकांत का।
तो दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पर्श व्यंजन। दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय मुख में, ठीक है, कहीं ना कहीं स्पर्श हो जाए उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। जैसे दोस्तों इनकी संख्या जो होती है 25 है, ठीक है, इनकी संख्या 25 है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर स्पर्श व्यंजन क्या है, ऐसे वर्ड जिनको बोलते समय मुख में कहीं ना कहीं जो है स्पर्श हो जाए उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए क वर्ग हो जाएगा, च वर्ग, ट वर्ग और त वर्ग, ठीक है, प वर्ग, ये पांच पांच अक्षर इसमें है, ठीक है। तो पचम पच्चीस, ये हो जाएंगे पच्चीस। तो हमारा जो स्पर्श व्यंजन है 25 है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है हलंत। हलंत क्या है? हलंत दोस्तों एक विराम है, ठीक है, एक विराम चिन्ह। हलंत एक विराम चिन्ह है जिसमें ये जिस व्यंजन में लगता है, ये जिस व्यंजन में लगता है दोस्तों वहां पर अ, ठीक है, वहां पर अ समझ लिया जाता है, ठीक है, वहां पर अ समझ लिया जाता है हलंत। आ गए दोस्तों 21 नंबर क्वेश्चन। 21 नंबर है संख्या 636 में दोनों छह के स्थानीय मान का अंतर, स्थानीय मान अंतर ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर 21 नंबर जो क्वेश्चन है 636 में दोनों छह के स्थानीय मान का अंतर ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 636 है, तो देखिए यहाँ पर जो छह है, छह गुणे एक, यानी ये इकाई के स्थान पे है, ठीक है, ये इकाई के स्थान पे है, छह गुणे एक छह हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर देखिए इकाई दहाई सैकड़ा, ये जो दूसरा छह है ये सैकड़े के स्थान पे है, इसीलिए छह गुणे सौ बराबर छह सौ। अब पूछ रहा है दोनों छह के स्थानीय मान, यानी दोनों छह के स्थानीय मान का अंतर पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अंतर देखेंगे छह सौ माइनस छह, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर नौ, यहाँ पर पांच। तो दोस्तों जो अंतर है पांच सौ चौरानवे का होगा, ठीक है, इसका उत्तर जो है पांच सौ चौरानवे अंतर हो जाएगा। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 नंबर है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन क्या है? तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ऊष्म व्यंजन ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय ध्वनि की प्रबलता होती है और मुख से जो होता है गर्म हवा जो है निकलती है, ठीक है। तो दोस्तों ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? स स स स, ह। उच्चारण करिए इसको, देखिए स स स, ह, ठीक है। तो यहाँ पर ध्वनि की प्रबलता भी हो रही है और मुख से जो है हवा भी निकल रही गर्म, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर तेईस नंबर क्वेश्चन है, गणित शिक्षण के उद्देश्य, गणित शिक्षण के उद्देश्य पूछा है, ठीक है। दोस्तों इसमें आप लिख सकते हैं बच्चे को नवीन खोजों व ज्ञान के बारे में समझाना, ठीक है। गणित शिक्षण के उद्देश्य में पहला हो जाएगा आपका बच्चे को नवीन खोज, नवीन खोज व ज्ञान, ज्ञान के बारे में समझाना, ठीक है। एक तो ये हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा आपका छात्र की, छात्र की अंतर्निहित, अंतर्निहित, ठीक है, शक्तियों का विकास करना, शक्तियों का विकास करना, विकास करना, ठीक है। यह दो प्रमुख उद्देश्य हो जाएंगे गणित शिक्षण के, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। आगे दोस्तों चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, संख्या पूर्व तैयारी से आप क्या समझते हैं? क्वेश्चन है संख्या पूर्व तैयारी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर क्वेश्चन है, संख्या पूर्व तैयारी से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों कि जब किसी बच्चे को हम, ठीक है, संख्या या संख्यांक के बारे में जानकारी देते हैं तो उस बच्चे को उसके पूर्व ज्ञान से जोड़कर अगर हम थोड़ा सा जानकारी देने का प्रयास करेंगे, अगर उसके हम पूर्व ज्ञान से जोड़कर जानकारी देने का प्रयास करेंगे तो दोस्तों वो बच्चा जल्दी सीख जाएगा। इसे ही दोस्तों संख्या पूर्व तैयारी कहेंगे, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करना है नहीं। दोस्तों देखिए यहाँ पर पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, घटाने से आशय पूछ रहा है, घटाना से आशय। देखिए दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा, जब किसी संख्या से किसी दूसरी संख्या को कम किया जाता है तो उसे घटाना कहते हैं, ठीक है। किसी, किसी संख्या से, किसी संख्या से दूसरी संख्या को, दूसरी संख्या को कम किया जाता है, तो घटाना कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए फाइव माइनस टू बराबर तीन हो जाएगा। यही है दोस्तों घटाने की संकल्पना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों छब्बीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या है देखते हैं। देखिए यहां पर दिया गया आरोही क्रम, आरोही क्रम। तो दोस्तों सबको पता है कि बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम कहते हैं, ठीक है। बढ़ते हुए क्रम, बढ़ते हुए क्रम आरोही क्रम कहते हैं, ठीक है। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः, बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम कहते हैं, यानी संख्या के बढ़ते क्रम को। यहां पर दोस्तों संख्या लगा लेना है आपको, ठीक है। संख्या, संख्या के बढ़ते क्रम को आरोही क्रम कहते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या है? ऋषि। दोस्तों देखिए यहां पर दिया गया है का उच्चारण स्थान, उच्चारण स्थान। तो दोस्तों इसका जो उच्चारण स्थान है मूर्धा है। क्या है? मूर्धा, ठीक है। ऋषि का जो उच्चारण स्थान है क्या है? मूर्धा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, अंग्रेजी वर्णमाला में कितने वर्ण होते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, पूछ रहा है अंग्रेजी वर्णमाला में कितने वर्ण होते हैं? तो दोस्तों छब्बीस होते हैं। कितने? छब्बीस होते हैं, ए से जेड तक, ठीक है, ए से जेड तक छब्बीस होते हैं, ठीक। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहां पर दिया गया है उनतीस नंबर है लोकगीत। लोकगीत दोस्तों देखिए जैसे वर्ड से भी लग रहा है, लोकगीत यानी जन का गीत, ऐसा गीत, ऐसा गीत जिन्हें एक व्यक्ति, एक व्यक्ति नहीं बल्कि पूरा समाज अपनाता है, समाज अपनाता है, लोकगीत कहते हैं, ठीक है। मतलब कि ऐसे गीत जिन्हें एक व्यक्ति नहीं पूरा समाज अपनाता है उसे लोकगीत कहते हैं। दोस्तों अगर इस वर्ड को ही आप समझ लेंगे तो भी आप पेपर में बहुत अच्छे से इसका उत्तर लिख सकते हैं। लोकगीत यानी जनता का गीत, जन का गीत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब तीस नंबर क्वेश्चन। दोस्तों देखिए यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है अति लघु उत्तरीय प्रश्न का, पूछ रहा है अयोगवाह की संख्या कितनी है, अयोगवाह कितने हैं। तो दोस्तों हिंदी में जो है अयोगवाह दो हैं, ठीक है, एक है अंग और दूसरा अह है। अयोगवाह कितने हैं? दो हैं, अंग अह, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने बहुविकल्पी प्रश्न को देख लिया है और अति लघु को भी देख लिया, ठीक है। अब देखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है। ये दोस्तों दो नंबर का होता है, दो अंक का, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अब लघु उत्तरीय प्रश्न है। दोस्तों इनको तो श्यामपट्ट पर लिखना जो है थोड़ा सा मुश्किल काम है, इसीलिए जो है आपको समझ लेना है। देखिए यहाँ पर दिया गया क्वेश्चन, लेखन की उपयोगिता, लेखन की उपयोगिता है, उपयोगिता, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, क्या है? पत्र लेखन, पत्र, बत्तीस नंबर है पत्र लेखन। और दोस्तों एक प्रार्थना पत्र लिखना है, ठीक है, एक प्रार्थना पत्र। और तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, देखते हैं क्या है, कविता के प्रकार, कविता के प्रकार, ठीक है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, घोष और अघोष ध्वनियों में अंतर। पैंतीस नंबर देखते हैं क्या है, अड़तालीस अमरूद जो है छह बच्चों में, छह में बराबर बांटे गए, प्रत्येक बच्चे को कितना अमरूद मिला? अब बताइए, यह भी कोई प्रश्न है? आठ अमरूद मिलेगा प्रत्येक बच्चे को, सही बात है कि नहीं? तो इसमें ज़्यादा कुछ करना है नहीं दोस्तों, पेपर बहुत सरल था, ठीक है। छत्तीस नंबर देखिए यहाँ पर है, बच्चों को हासिल सहित जोड़ किस प्रकार सिखाना चाहिए?
नेक्स्ट है सैंतीस नंबर है, संख्या किसे कहते हैं? अड़तीस नंबर है, देवनागरी लिपि जो हमारी रा-, राजभाषा हिंदी की लिपि है दोस्तों, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, विशेषताएं। नेक्स्ट है उनतालीस नंबर देखिए, सरल वाक्य से क्या तात्पर्य है? ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर, अशुद्ध उच्चारण, अशुद्ध उच्चारण के दो कारण। तो दोस्तों देखिए इतने जो क्वेश्चन है लघु उत्तरी पूछे गए हैं, ठीक है, इतने क्वेश्चन जो है लघु उत्तरी पूछे गए हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस नंबर के जो क्वेश्चन है ये हमारे लघु उत्तरी क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दिया गया है लेखन की उपयोगिता क्या है, लेखन की उपयोगिता। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज समझ लीजिए, लेखन कौशल सुधारना लेखन की उपयोगिता ये भी हो सकता है, और दूसरा अपने भावनाओं और विचारों को गहनता से, गहनता से प्रेषित करना, ये भी लेखन की उपयोगिता हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये क्वेश्चन कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं लघुत्तरी या दीर्घ उत्तरी कि इनको अपने भाषा में लिखना चाहिए, ठीक है, एज टू एज जो किताबी भाषा में उत्तर नहीं करना चाहिए, ठीक। सिर्फ इसका मोटिव जो होता है, मेन जो सिद्धांत होता है एक ही होना चाहिए बस। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों बत्तीस नंबर दिया गया है, पत्र लेखन। पत्र लेखन से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बत्तीस नंबर है पत्र लेखन। अब बताइए पत्र लेखन से क्या मतलब है, क्या समझते हैं आप? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने विचारों और भावनाओं को अभिव्यक्त करना, जैसे कि प्रधानाचार्य से अपनी फीस माफी के लिए, या प्रधानाचार्य से या क्लास टीचर से अपने क्या कहते हैं कि, अ, स्कूल से छुट्टी के आवेदन हेतु, और दोस्तों अपने सगे संबंधियों को पत्र लिखा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इसी क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन डाल दिया है, एक प्रार्थना पत्र लिखें, ठीक है। तो आप किसी को भी एक प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं, ठीक है, जिसमें आप प्रधानाचार्य को लिख सकते हैं या अपने क्लास टीचर को छुट्टी के लिए लिख सकते हैं। तो इसका जो है हम समझते हैं, इसको आप बड़ी अच्छी तरह से जानते होंगे, ठीक है।
तो इसका उत्तर कोई बताने की जरूरत तो है नहीं। नेक्स्ट है दोस्तों तैंतीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है, पूछ रहा है कविता के प्रकार। दोस्तों यहाँ पर कविता के तीन प्रकार होते हैं, ठीक है, एक कथात्मक, एक नाट्यात्मक और एक गीतात्मक, तीन प्रकार होते हैं कविता के, ठीक है। और नेक्स्ट है क्या है चौंतीस नंबर, घोष और अघोष ध्वनियों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए प्रत्येक वर्ग के जो है दो वर्ण, दो वर्ण जो होते हैं प्रत्येक वर्ग के वो अघोष होते हैं, ठीक है। प्रत्येक वर्ग के दो वर्ण अघोष होते हैं और बाद के तीन वर्ण जो होते हैं घोष होते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, अड़तालीस अमरूद छह बच्चों में बराबर बराबर बांटे गए, प्रत्येक बच्चे को कितने अमरूद मिले? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए भाग देना है, ठीक है, उत्तर हमारा आ जाएगा आठ, ठीक है, अड़छंग अड़तालीस, तो छह बच्चे में आठ अमरूद जो है प्रत्येक बच्चे को मिल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, देखिए बच्चों को हासिल सहित जोड़ सिखाना। दोस्तों देखिए जो है छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, बच्चों को हासिल सहित जोड़ सिखाना। तो दोस्तों देखिए बच्चे जो होते हैं वे प्रत्यक्ष ज्ञान को अनुभव ज्यादा करते हैं, तो आप बच्चों के जो वातावरण में या उनके आसपास जो चीजें हैं उनका उदाहरण देके आप समझा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ करना है नहीं। और दोस्तों देखिए नंबर है सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, संख्या किसे कहते हैं? तो दोस्तों संख्या किसे कहते हैं इसको समझते हैं। ऐसी गणितीय संक्रियाएं, ठीक है, जिनका प्रयोग, ऐसी गणितीय संख्याएं जिनका प्रयोग गिनने के लिए किया जाता है, जोड़ने के लिए किया जाता है, उन्हें दोस्तों संख्या कहते हैं, ठीक है। जैसे एक, दो, तीन, चार, ईटीसी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तीस नंबर है, देवनागरी लिपि की विशेषताएं बताइए। तो दोस्तों देवनागरी लिपि जो है हमारी राजभाषा हिंदी की लिपि है, ठीक है। और दोस्तों इसकी प्रथम विशेषता यह होती है कि ये बाईं से दाईं तरफ जा-, लिखी जाती है, ठीक है, बाईं ओर से, बाईं ओर से दाईं ओर लिखी जाती है, ठीक है। और दोस्तों ये हिंदी की जो है ऑफिशियल लिपि है, ठीक। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतालीस नंबर, देखिए सरल वाक्य किसे कहते हैं, यह क्या है? दोस्तों जिसमें ऐसे वाक्य जिनमें एक उद्देश्य और एक विधेय होता है उसे सरल वाक्य कहते हैं, ठीक है। ऐसे वाक्य जिनमें एक उद्देश्य और एक विधेय होगा वो सरल वाक्य कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों चालीस नंबर, देखिए अशुद्ध उच्चारण के दो कारण बताइए। अशुद्ध उच्चारण के दो कारण में दोस्तों आप लिख सकते हैं शारीरिक विकार। क्या लिख सकते हैं? अशुद्ध उच्चारण के दो कारण में एक शारीरिक विकार लिख सकते हैं, ठीक है।
शारीरिक विकार, जिसमें दोस्तों बच्चे जो होता है कि उसकी जिह्वा वगैरह जन्म से कहीं कहीं फंसी रहती है। और दूसरा इसमें आप लिख सकते हैं कि वर्णों का सही जानकारी न होना, सही ज्ञान न होना। तो दोस्तों ये दो कारण हो सकते हैं अशुद्ध उच्चारण के, ठीक है। पहला शारीरिक विकार और दूसरा लिख सकते हैं आप वर्णों या अक्षरों का सही ज्ञान या परिचित न होना, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा UP DELED 2022 चतुर्थ सेमेस्टर का पूरा पेपर। और दोस्तों जितना हमने उत्तर बताया है ये एकदम सटीक है, ठीक है, एकदम सटीक उत्तर है, इसमें आप कुछ ज़्यादा गलत होने का कोई चांस नहीं है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।